जनपद के कोरांव तहसील क्षेत्र में बेमौसम बारिश और ओलावृष्टि से रबी की फसल को हुआ भारी नुकसान। आपको बता दें कि इस समय पूरे क्षेत्र में भारी बेमौसम बारिश हुई। बारिश के साथ साथ ओलावृष्टि भी हुई, जिससे किसानों की फसल को भारी नुकसान हुआ है। इधर कुछ किसानों की मसूर पकने की स्थिति में है, जो इस बेमौसम बारिश और ओलावृष्टि से ज़मीन में चिपक गई और जिन किसानों द्वारा गेहूँ की फसल की सिंचाई कर दी गई थी, गेहूँ की फसल भी पीली हो गई है और इसी के साथ सरसों की फसल को भी नुकसान हुआ है। कुछ किसानों की सरसों तो पूरी तरह से गिर चुकी है। जिन सरसों में फल लग चुका था, उसमें ज़्यादा नुकसान होना स्वाभाविक है, क्योंकि फसल गिर चुकी है। जैसे ही धूप निकलेगी, पेड़ सूखना शुरू हो जाएगा। इस समय प्राकृतिक आपदा की मार किसान झेल रहा है और इधर आज देखा जा रहा है कि चारों तरफ कोहरे की सफ़ेद चादर छाई हुई है। बेमौसम बारिश, ओलावृष्टि के बाद अब कोहरे की मार किसानों के ऊपर पड़ रही है। किसानों में इस बात को लेकर काफ़ी चिंता है कि हमने जो पूंजी लगाई है, अगर वह पूंजी भी वापस नहीं आई तो निश्चित रूप से किसान भुखमगर, भुखमरी के कगार पर पहुँच जाएगा। कुछ किसान तो केवल खेती पर ही निर्भर हैं, उनके आय का स्रोत केवल खेती किसानी ही है। किसान खेती पर ही निर्भर है। जब फसल पककर तैयार होने की स्थिति में होती है तो किसान की कई अरमान होते हैं। किसान अपने आगामी विकास को लेकर के मन में सोचता रहता है कि हमारी फसल तैयार होगी तो हम अपना काम करेंगे। कुछ किसानों के यहाँ शादियाँ की भी तैयारी हो रही है, लेकिन जो मार किसानों के ऊपर पड़ रही है इस प्राकृतिक आपदा की, तो निश्चित तौर पर यह कहा जा सकता है कि किसानों की स्थिति काफ़ी दयनीय हो गई है अब।
इधर आलू की फ़सल को भी भारी नुकसान हुआ है। जिन किसानों की आलू की खुदाई अभी नहीं हो पाई थी, उसमें पानी भर गया है और वह धीरे धीरे सड़ना शुरू हो गया है। आलू के किसान अपनी व्यथा को व्यक्त नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि उनके सामने इस प्राकृतिक आपदा जो आई है, निश्चित रूप से उन्हें भुखमरी के कगार पर ले जाएगी। हम आपको दिखाना चाहेंगे कि देखिए चारों तरफ़ केवल कोहरा ही कोहरा छाया हुआ है। कोरांव क्षेत्र के कई गाँव में तो कहीं कहीं भारी ओलावृष्टि हुई है। बारिश तो हुई, लेकिन ओलावृष्टि से किसानों को भारी नुकसान पहुँचा है। जिन किसानों की गेहूँ की फ़सल में बालियाँ आ रही थी, गेहूँ की बालियाँ टूट गई हैं और सरसों की फ़सल को भी नुकसान हुआ है। साथियों, मैं आपको बता दूँ कि इस, यह क्षेत्र इस समय इस बेमौसम बारिश, ओलावृष्टि और कोहरे की मार झेल रहा है। निश्चित रूप से किसानों की कमर टूटेगी, उनके अरमानों पर पानी फिरा है। देखिए, चारों तरफ़ केवल कोहरा ही कोहरा दिखाई पड़ रहा है।